जय हिंद दोस्तों। देखिए, जो भी विद्यार्थी रेलवे में नौकरी करने का सपना देख रहे हैं और वो भी दोस्तों अच्छे अच्छे पोस्ट में, ठीक है, जैसे कि आपका टिकट काटने वाला हो गया जिसको बोलते हैं ट्रेन क्लर्क, ठीक है, कॉमर्शियल क्लर्क, यानी दोस्तों ये ऑफिस वाला काम है रेलवे में। तो यदि आप इस प्रकार की नौकरी रेलवे में करना चाहते हैं तो अभी आप लोगों के लिए बहुत ही बड़ा गोल्डन चांस है दोस्तों, बहुत ही बड़ा मौका है। और एक बार ये मौका यदि चूक गया तो फिर दोस्तों आप फिर दो तीन साल के लिए या फिर कब आएगा वैकेंसी इसका कोई पता नहीं है। अभी तो फिलहाल वैकेंसी का डेट, एग्जाम डेट सारा कुछ तय हो गया है और कब ये वैकेंसी निकल रही है इसका सब चीज़ रेलवे ने जारी भी कर दिया है, कैलेंडर वगैरह सब चीज़ जारी कर दिया है। तो इस वीडियो में मेनली आपको हम बहुत सारी चीज़ें बताएंगे रेलवे TC और CC यानी account clerk, trains clerk, commercial clerk के बारे में, नॉन टेक्निकल पॉपुलर कैटेगरीज के माध्यम से यानी NTPC के माध्यम से इस पर सिलेक्शन होगा, ठीक है। इसका अप्लाई डेट वगैरह सब चीज़ आ गया है, कौन कौन इसको भर सकता है, साथ ही साथ किस किस पोस्ट में टाइपिंग है, किस किस पोस्ट में टाइपिंग नहीं है, उस हिसाब से आपको तैयारी करना होगा। साथ ही साथ दोस्तों कौन कौन सा सब्जेक्ट पढ़िएगा, यदि आपको syllabus नहीं पता है तो बहुत सारे विद्यार्थी इंग्लिश पढ़ना शुरू कर देंगे जो कि एकदम निरर्थक है। तो आपको प्रॉपर syllabus का भी आइडिया होना चाहिए कि आखिर इस पे क्या क्या पूछने वाला है। तो A to Z complete information इस वीडियो में हम देंगे। तो यदि आप railway TC, CC, account clerk, NTPC, TT ये सब का यदि फॉर्म भरना चाहते हैं तो इस वीडियो को अंत तक देख करके समझ लीजिए, जान लीजिए। इसके बाद दोस्तों आप तैयारी को एकदम 100% स्टार्ट कर दीजिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, देखते हैं इसका फुल डिटेल क्या है। तो देखिए दोस्तों, ये जो रेलवे में वैकेंसी होता है क्लरिकल पोस्ट के लिए वो निकाला जाता है NTPC के माध्यम से, ठीक है। NTPC का मतलब होता है non technical popular categories. Railway में दो तरह की पोस्ट होती है, एक होता है टेक्निकल पोस्ट और दूसरा होता है non technical post. Non technical post में दोस्तों आपका जैसे कि टीटी आ जाता है, जितना भी क्लर्क वाला काम होता है ना वो NTPC का होता है। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पर हम लोग ट्रेन्स क्लर्क की बात करेंगे, कॉमर्शियल क्लर्क की बात करेंगे, रिक्रूटमेंट 2024। यहाँ पर डिपार्टमेंट देख लीजिए दोस्तों, ये RRB railway recruitment board NTPC का ये वैकेंसी है। तो देखिए यदि इस पे पोस्ट की बात करेंगे तो इस पे रहता है दोस्तों टीसी, जिसको बोलते हैं ट्रेन्स क्लर्क, ठीक है, और एक होता है CC, इसको बोलते हैं कॉमर्शियल क्लर्क। कॉमर्शियल क्लर्क कहने का मतलब रेलवे में जितना भी कॉमर्शियल काम होता है, जैसे कि पोस्टल डिपार्टमेंट का कोई मतलब बहुत सारा सामान आया या फिर मालगाड़ी में जो भी सारे सामान जाते हैं तो उसका लेखा जोखा रखना, कहाँ से कौन सी गाड़ी गई, कहाँ से कौन सी गाड़ी आ रही है, कितना उस पर मतलब लोडेड है, कितना अनलोड कहाँ हुआ, ये सारी चीज़ों का लेखा जोखा जो है ये कॉमर्शियल क्लर्क करता है, ठीक है। और ये जो ट्रेन क्लर्क होता है ये दोस्तों टिकट काट करके देते हैं। जैसे कि स्टेशन में आपने देखे होंगे कि जैसे आप बोलिएगा कि मुंबई के दो टिकट चाहिए तो वो ट्रेन क्लर्क होते हैं जो टिकट काटते हैं टिकट काउंटर में।
उसको दोस्तों train clerk cum ticket clerk भी उनको कहा जाता है, ठीक है। और टीटी बिल्कुल अलग होता है। टीटी का मतलब होता है ट्रेवलिंग टिकट एग्जामिनर। इसका काम होता है कि सभी पैसेंजर्स की जांच करना कि कौन बिना टिकट के ट्रेवल कर रहा है और कौन टिकट के साथ ट्रेवल कर रहा है। मतलब रेलवे की रेवेन्यू, रेलवे के राजस्व में दोस्तों ये सुधार लाने का काम करता है रेलवे टीटी। और टीसी बिल्कुल इससे अलग होता है। तो यहां पर दोस्तों ये टीसी का वैकेंसी होता है, CC का होता है, इसके बाद Account Clerk भी रहता है और भी तमाम प्रकार का बहुत तरह का इस पे सीट रहता है, ठीक है। अभी हम आपको आगे बताएंगे। उम्र सीमा की बात करेंगे तो कम से कम 18 साल इस पे age limit दोस्तों मांगता है, अधिक से अधिक 30 साल। ये जो हम बता रहे हैं ये बता रहे हैं दोस्तों यूआर, जिसको बोलते हैं जनरल कैटेगरी, ठीक है। इसके अलावा सभी ओबीसी को 3 साल अच्छा खासा उम्र में छूट मिल जाएगा, तो 18 से 33 हो जाएगा। सभी एससी एसटी को 5 साल का उम्र में छूट मिलेगा, तो 18 से 35 साल इस पे age limit होता है। अब यहाँ पर योग्यता को समझिए, बहुत सारे स्टूडेंट इस पे कंफ्यूज रहते हैं कि कौन-कौन भर सकता है कौन नहीं भर सकता है। तो ध्यान दीजिएगा, ये जो पोस्ट होता है टीसी, CC, Account Clerk, ये सब जो है दोस्तों ये 12th level का नौकरी है। इस पे केवल आपका 12वीं पास होना जरूरी है। और हाँ, ऐसा कोई कंडीशन नहीं है कि आर्ट्स चाहिए, साइंस चाहिए, कॉमर्स चाहिए, किसी भी स्ट्रीम के स्टूडेंट हैं फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही साथ इसको भरने में किसी भी प्रकार का कोई परसेंटेज ऑफ मार्क्स का भी रिक्वायरमेंट नहीं होता है। हालांकि दोस्तों यदि आप पूछिएगा कि सर NTPC में तो और भी वैकेंसी है, जैसे कि गुड्स गार्ड का वैकेंसी हो गया, स्टेशन मास्टर का वैकेंसी हो गया, सीनियर कॉमर्शियल क्लर्क का वैकेंसी हो गया, ठीक है। तो ये सब होता है ग्रेजुएशन लेवल पर, इस पे सैलरी भी ज़्यादा होता है, जिम्मेदारी भी ज़्यादा होता है। और हम जो आपको यहाँ पर बता रहे हैं दोस्तों ये ट्वेल्थ लेवल की यहाँ पर हम लोग बात कर रहे हैं, तो ट्वेल्थ लेवल का syllabus भी थोड़ा सा इजी होता है और ग्रेजुएशन लेवल का syllabus थोड़ा सा टफ होता है। उस पर वेतन भी ज़्यादा होगा, इस पर वेतन दोस्तों आपको उसकी तुलना में उसके मुकाबले थोड़ी सी कम सैलरी मिलेगी, लेकिन इस पे आपका उतना ज़्यादा जिम्मेदारी नहीं है और उसमें ज़्यादा जिम्मेदारी है। सोच के देखिए, यदि आप एक ट्रेन क्लर्क बन जाते हैं 12वीं पास करके और कोई स्टूडेंट ग्रेजुएशन पास करके स्टेशन मास्टर बन जाता है, तो रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी ज़्यादा होगी? वो थोड़ा तो दोस्तों मतलब कॉम्प्लिकेटेड काम है, उसमें आपका बहुत ज़्यादा जिम्मेदारी यहाँ पर रहता है। वेतन ज़्यादा होता है लेकिन रिस्पॉन्सिबिलिटी आपकी अधिक होती है। तो 12वीं पास यदि आप हैं तो आप अभी से एकदम लग जाइए रेलवे NTPC इस सब पोस्ट के लिए, ठीक है। अब यहाँ पर आपको हम फी बता देते हैं कि कितना पेमेंट लगता है फॉर्म भरने में। तो देखिए, जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस इन तीन कैटेगरी के स्टूडेंट से रेलवे दोस्तों पाँच सौ रुपये चार्ज करती है, ठीक है। लेकिन इस पे एक सिस्टम ये भी है कि यदि आप एग्जाम में बैठ जाते हैं, एग्जाम में प्रेजेंट हो जाते हैं, आपका फिंगरप्रिंट वहां पर बायोमेट्रिक रजिस्टर्ड हो जाता है, आप वहां पर सीबीटी एग्जाम को सबमिट कर देते हो, तो यहां पर होता क्या है दोस्तों कि आपका यहां पर चार सौ रुपया जो है ना वो रिफंड कर देता है बाद में। हालांकि ये अमाउंट जो है तुरंत आपके बैंक अकाउंट में नहीं आता है, एग्जाम देने के दो तीन महीने बाद ये धीरे धीरे आ जाता है सबके खाते पे। एससी एसटी और फीमेल का दोस्तों ढाई सौ रुपये इस पे पेमेंट लगता है, ठीक है। अब हम आपको इसका चयन प्रक्रिया समझाते हैं कि सिलेक्शन लेने के लिए इस पे आपको किस किस स्टेप से होकर के गुजरना होगा। तो जैसा कि आपको हम शुरू में ही बता दिए कि इसका नाम है दोस्तों, ये क्लर्क वाला नौकरी है, ये दोस्तों NTPC है, नॉन टेक्निकल पॉपुलर कैटेगरीज। तो इस पे टेक्निकल काम तो कुछ है नहीं। दूसरी बात, इस पे दोस्तों ये दौड़ने, ऊंचा कूद, लंबा कूद, ये सब कुछ नहीं है, यानी फिजिकल भी आपका नहीं होने वाला, हाइट से कोई मतलब नहीं, आपका कितना ऊंचाई है भर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात इस पर नहीं है। तो selection process की बात करेंगे तो सबसे पहले आपका एक परीक्षा लेगा जिसको बोलते हैं CBT one, computer based test. तो सीबीटी वन आपका परीक्षा होगा। सीबीटी वन में जो जो स्टूडेंट पास करेंगे एक इनिशियल कट ऑफ बनेगा और उसके बाद आपका बुलाएगा सीबीटी टू के लिए, दूसरा परीक्षा के लिए, ठीक है। जो जो विद्यार्थी सीबीटी टू में पास हो जाएंगे उनको बुलाएगा या तो टाइपिंग के लिए या फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए, ठीक है। सीबीटी टू देने के बाद बहुत सारे विद्यार्थियों का ज्वाइनिंग हो जाएगा और सीबीटी टू देने के बाद बहुत सारे विद्यार्थियों का स्किल टेस्ट होगा। अब ऐसा इसलिए क्योंकि इस पे जो वैकेंसी होता है दोस्तों, बहुत सारा पोस्ट ऐसा है जो कि बिना टाइपिंग वाला होता है और बहुत सारा पोस्ट ऐसा है जिसपे आपको टाइपिंग देना होगा। तो ये दोस्तों आप पर डिपेंड करता है कि आप किस किस पोस्ट के लिए अप्लाई करते हैं फॉर्म को, समझ में आया। तो यहाँ पर सीबीटी टू देने के बाद यदि आपको डायरेक्ट नौकरी चाहिए तो आपको बिना टाइपिंग वाला यहाँ पर पोस्ट भरना पड़ेगा, और यदि आप टाइपिंग वाला पोस्ट भर देते हैं तो सीबीटी टू के बाद आपको एक और स्टेप देना होगा, वो है आपका टाइपिंग टेस्ट। समझ में आया? तो अभी हम आपको बताएंगे, समझाएंगे कि किसमें टाइपिंग होता है, किसमें टाइपिंग नहीं होता है। तो यहां तक आप लोगों को उम्मीद है समझ में आ ही गया होगा, selection process आप समझ चुके हैं। अब हम आपको दोस्तों यहां पर समझाते हैं, इन सारी चीजों के बारे में हम लोग बाद में बात करेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। सबसे पहले इसका syllabus को समझिए। सीबीटी वन जो इसका एग्जाम है दोस्तों, इसका syllabus और पैटर्न क्या है ध्यान दीजिएगा। सबसे पहले तो इस बात को आप नोट कर लीजिए कि आपका एग्जाम ऑनलाइन होगा, ठीक है, कंप्यूटर पर आपका एग्जाम होगा, ओएमआर में एग्जाम आपका नहीं होगा। ओएमआर सीट में जो गोल गोल करने वाला होता है, पेन से रंग देते हो, वो दोस्तों यहाँ पर नहीं चलता है। रेलवे एसएससी अब ऑफलाइन एग्जाम नहीं लेती है, ये ऑनलाइन एग्जाम आपका लेती है। तो ऑनलाइन एग्जाम होगा सीबीटी वन, इस पर सौ प्रश्न पूछा जाएगा आपसे, हंड्रेड क्वेश्चन रहेगा, ठीक है। कंप्यूटर स्क्रीन पर एक के बाद एक के बाद एक इस तरह आपका हंड्रेड क्वेश्चन आएगा। प्रत्येक क्वेश्चन एक एक नंबर का होगा, तो सौ नंबर, सौ क्वेश्चन, सौ मार्क्स हो गया। समय जो आपको इस पे भरपूर समय मिलता है नब्बे मिनट, कितना देता है नब्बे मिनट, यानी डेढ़ घंटा का आपको यहाँ पर टाइम मिलेगा। यही चीज यदि एसएससी होती ना तो आपको केवल साठ मिनट का टाइम देती है एसएससी, सीएचएसएल का भी भर के देखना या फिर सीजीएल भर के देखना, आपको केवल 60 मिनट टाइम मिलेगा। तो एसएससी की तुलना में रेलवे आपको ज्यादा टाइम दे रही है क्वेश्चन को बनाने के लिए, ठीक है। और नेगेटिव मार्किंग इस पे वन बाई थ्री का माइनस मार्किंग भी इस पे रहता है, ठीक है। हालांकि एसएससी में वन बाई फोर्थ का नेगेटिव होता है और रेलवे में आपका वन बाई थ्री का यहां पर माइनस मार्किंग है। देखिए दोस्तों इस पे क्वेश्चन क्या क्या पूछेगा, रीजनिंग से दोस्तों पूछेगा तीस क्वेश्चन, रीजनिंग से पूछेगा थर्टी क्वेश्चन, इस पे वर्बल और नॉन वर्बल दोनों आपका रीजनिंग रहेगा। साथ ही साथ दोस्तों दूसरा टॉपिक है मैथमेटिक्स, इस पे आपका अरिथमेटिक और एडवांस दोनों से क्वेश्चन आएगा। थर्टी क्वेश्चन आपका मैथमेटिक्स से पूछा जाएगा। साथ ही साथ दोस्तों जीके प्लस करंट अफेयर्स से भी क्वेश्चन रहेगा। टोटल 40 प्रश्न इससे पूछेगा। तो कितना हो गया देखिए, 40 और 30 70 और 30 100 प्रश्न हो गया। और यही तीन सेक्शन आपको कंप्लीट करना है, ठीक है, एग्जाम को निकालने के लिए, जीके, मैथ और रीजनिंग। साथ में करंट अफेयर्स को जरूर शामिल कीजिएगा, नहीं तो यहां पर आपका मार्क्स बहुत कम आएगा, ठीक है, क्योंकि आजकल करंट अफेयर्स से बहुत ज्यादा क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो सीबीटी वन का यही मेनली syllabus होता है। इसमें आपको कोई दिक्कत है तो मुझे बताइए, उसको हम नेक्स्ट वीडियो में क्लियर करेंगे, ठीक है। जो जो विद्यार्थी सीबीटी वन पास कर जाएंगे उनको बुलाएगा सीबीटी टू के लिए, ठीक है। अब देखिए कितना बुलाएगा, दस गुना, आठ गुना, बीस गुना, ये रेलवे पर डिपेंड करता है कि कितने सीट के लिए वैकेंसी आती है और कितना वहां पर सीबीटी टू के लिए बुलाएगा। तो सीबीटी टू के यदि syllabus की बात करेंगे दोस्तों तो देखिए ये भी परीक्षा आपका ऑनलाइन मोड में होगा, कंप्यूटर में आपका एग्जाम होगा। इस पे दोस्तों क्या होने वाला है कि 120 प्रश्न आपसे पूछेगा, 120 क्वेश्चन पूछेगा, 120 नंबर, प्रत्येक क्वेश्चन एक एक नंबर, तो 120 प्रश्न 120 मार्क्स हो गया। अब यहां पर समय की बात करेंगे दोस्तों तो समय आपको 90 मिनट ही मिलेगा। अब आप बोलिएगा कि सर यहां पर 100 क्वेश्चन में 90 मिनट दे रहा था और यहां पर 120 क्वेश्चन हो गया फिर भी 90 मिनट ही दे रहा है, तो टाइम आपको उतना ही दे रहा है। हालांकि क्वेश्चन का संख्या बढ़ा दिया लेकिन समय आपको उतना ही दे रहा है। माइनस मार्किंग इस पे वन बाई थ्री का नेगेटिव मार्किंग इस पे भी रहेगा, ठीक है। ये दोनों syllabus सेम ही है लेकिन क्वेश्चन का लेवल यहां पर बड़ा हो जाएगा, क्वेश्चन थोड़ा टफ पूछेगा और क्वेश्चन ज्यादा पूछेगा और समय उतना ही देगा जितना पहले दिया था। इस पे रीजनिंग से पूछेगा 35 प्रश्न अकेले रीजनिंग से पूछेगा और मैथमेटिक्स से दोस्तों 35 प्रश्न पूछेगा और जीके करंट अफेयर से 50 प्रश्न पूछेगा, ठीक है। देखिए 35 और 35 70 और 50 120 प्रश्न हो गया। तो ये है दोस्तों सीबीटी टू का syllabus जो कि आप लोगों को कवर करना है। अब हम आपको कुछ इंपॉर्टेंट यहां पर बात बताते हैं जो कि आप लोगों के लिए जानना बेहद ही जरूरी है। तो वीडियो पर यहां तक यदि आपने देख लिया है तो लास्ट तक देख लीजिए। देखिए दोस्तों सबसे पहला पॉइंट है आपका अप्लाई तिथि, अप्लाई डेट इसका क्या है। तो देखिए दोस्तों रेलवे ने अपना कैलेंडर जारी कर दिया है, ठीक है, प्रॉपर कैलेंडर जारी कर दिया है कि किस महीने कौन सा यहां पर वैकेंसी निकल के आने वाला है। तो रेलवे के कैलेंडर के मुताबिक ये जो वैकेंसी दोस्तों जुलाई से सितंबर के बीच कभी भी जारी हो सकता है और लिख दिया है कि NTPC लेवल 1 से लेवल 6 तक का वैकेंसी इस महीने के बीच आपका जारी किया जाएगा। तो दोस्तों आप लोगों ने देख लिया, यदि हम बताएं एक्सपेक्टेड आपका अप्लाई डेट कब होगा, तो यहाँ पर देखिए दोस्तों मुझे लगता है कि आपका जुलाई महीने में इसका फॉर्म आने का 100% संभावना है, क्योंकि दोस्तों अभी सारी चीज़ें चुनाव में इधर उधर व्यस्त है। तो जहां तक मुझे लगता है कि जुलाई तक ये सारी चीज़ें क्लियर होकर के वैकेंसी आउट हो जाएगा। ठीक है, एग्जाम डेट की बात करेंगे तो एग्जाम में आपको ज़्यादा समय बिल्कुल नहीं मिलेगा। यदि आप मेरे वीडियो को अभी देख रहे हैं तो आप अभी से एकदम तैयारी चालू कर दीजिए, क्योंकि वैकेंसी निकलने के बाद दोस्तों लगभग एक से डेढ़ महीना में आपको परीक्षा भी ले लेगा। ठीक है, क्योंकि दोस्तों आप समझ ही रहे हैं कि अभी कैसा माहौल चल रहा है, तो एग्जाम में आपको ज़्यादा समय बिल्कुल भी नहीं मिलेगा। आप 100% प्रिपेयर रहो। ज़्यादा से ज़्यादा यदि समय मिल गई मिल भी गया ना तो दो महीना आपको टाइम मिलेगा, उससे ज़्यादा आपको समय पढ़ने को बिल्कुल नहीं दिया जाएगा। देखिए वेतन की बात करेंगे कितना सैलरी मिलेगा इस पे सिलेक्शन होने के बाद, तो देखिए दोस्तों यदि वेतन का बात करें, सैलरी का बात करें कि कितना आपको मिलेगा शुरू में ज्वाइन करते समय, तो देखिए ये डिपेंड करता है कि आपका पोस्टिंग कहां पर होता है, साथ ही साथ ये डिपेंड करता है कि आप किस पोस्ट के लिए चुने जाते हैं। जैसे कि यदि आपका टीसी में सिलेक्शन होता है तो थोड़ा सा कम सैलरी मिलेगा, CC में सिलेक्शन होता है तो हो सकता है थोड़ा सा ज़्यादा सैलरी मिलेगा। यदि आप ग्रेजुएशन लेवल का जॉब पास करते हैं, जैसे कि गुड्स गार्ड आप जैसे कि मानते हैं स्टेशन मास्टर बन गए, तो उसमें आपको ज़्यादा वेतन दिया जाएगा। तो जहां तक दोस्तों इस पे हालांकि सैलरी की यदि बात की जाए तो इनिशियल जो पेमेंट है दोस्तों लगभग आपको पैंतीस हजार आपका यहाँ यहाँ पर इनिशियल पेमेंट रहेगा। साथ ही साथ T A D A H R A वगैरह जो भी मिलता है वो भी मिलेगा। साप्ताहिक आपको छुट्टी भी मिलेगा, आठ घंटे की आपकी शिफ्ट होगी। इस प्रकार से आप नौकरी करोगे, आप मस्त चेयर पे बैठ के कंप्यूटर पे काम करोगे। समझ में आ गया? रेलवे में ऐसा नहीं कि आपको दौड़ धूप करना होगा, ऊंचे भारी भारी सामान उठाने पड़ेंगे, वैसी बात इस पे नहीं है। ये दोस्तों वैकेंसी ही लाजवाब है, NTPC की ये वैकेंसी है, ऑफिस में बैठ करके मस्त आपको काम करने को मिलेगा। तो जॉब प्रोफाइल भी लाजवाब है। ठीक है, वेतन समझ में आ गया। जॉब प्रोफाइल हम आपको बता दें, जॉब प्रोफाइल पहले ही बता चुके हैं। टीसी का काम होता है ट्रेन क्लर्क, मतलब रेलवे में जो भी क्लरिकल काम होता है ना वो करना होगा। समझ में आ गया? रेलवे में आपको दिख रहा होगा कि कोई लोको पायलट है, कोई साफ सफाई कर रहा है, कोई भारी भरकम सामान उठा रहा है, कोई इलेक्ट्रिसिटी का काम कर रहा है। लेकिन दोस्तों आपको दिखता होगा ना कि कोई कंप्यूटर पे बैठ के काम कर रहा है, कौन कितना, किसका टिकट काटना है नहीं काटना है, रिजर्वेशन करना, रिजर्वेशन काउंटर इतना, ये काउंटर इतना, ये वाला काउंटर यहाँ, तो वो सब कौन बैठा हुआ है? वो जो बैठे हुए लोग हैं जो कंप्यूटर पे बैठ के काम कर रहे हैं, वो यही तो हैं, वो यही तो हैं जो आप बनिएगा। समझ में आया? तो काफ़ी बढ़िया वैकेंसी होती है, जॉब प्रोफाइल मस्त है। इसके बाद एग्जाम सेंटर की बात की जाए दोस्तों कि आप परीक्षा कहां पर आपका होगा, तो देखिए पूरे ऑल ओवर इंडिया में कहीं भी आपका एग्जाम सेंटर इस पर हो सकता है। ठीक है, लेकिन इस बात पर भी ये डिपेंड करता है कि आप किस आरआरबी से फॉर्म को अप्लाई करते हैं। यदि दोस्तों आप आरआरबी मुंबई से फॉर्म को अप्लाई कर देते हैं तो आपका सेंटर उधर ही होगा।
ठीक है, ऐसा थोड़ी है कि पटना में आपको सेंटर दे देगा। तो दोस्तों ये आपका आरआरबी पर डिपेंड करता है कि किस आरआरबी से आप फॉर्म को भरना चाहते हैं और कहां पर ज़्यादा सीट है, ये आप पर चॉइस पर आप पर डिपेंड करता है। इस चीज़ को डिसाइड करने के लिए आप पिछला कट ऑफ वगैरह भी देखिएगा फॉर्म भरने से पहले। ऐसा नहीं कि वैकेंसी आया तुरंत फॉर्म भर दिया, आप पिछला कट ऑफ एनालाइज कीजिएगा कि पिछली बार कहाँ कट ऑफ कम गया था, कहाँ ज़्यादा गया था, कहाँ से भरने से ठीक रहेगा नहीं रहेगा। बहुत सारे स्टूडेंट होते हैं कि जहाँ ज़्यादा वैकेंसी वहीं पर फॉर्म को भर देते हैं और धोखे खा जाते हैं। और बहुत सारे होते हैं कि कहीं कम सीट है और सोचता है कि यहाँ पर कोई दिमाग नहीं लगाएगा, हम ही दिमाग लगाते हैं और हम भर देते हैं, वहाँ भी आपको दिक्कत होगी। तो आपको पर सीट फाइट देखना पड़ता है कि कहाँ कितना सीट है और कितने स्टूडेंट वहाँ पर फॉर्म को भर रहे हैं, उस हिसाब से आपको फॉर्म भरना चाहिए कोई भी वैकेंसी, ठीक है। अब आपको हम बताते हैं दोस्तों कि टाइपिंग पोस्ट और नॉन टाइपिंग पोस्ट कौन कौन सा है। देखिए
तो ध्यान दीजिएगा दोस्तों, यहाँ पर कुछ कुछ पद जो है वो बारहवीं स्तर का है और कुछ कुछ पद जो है वो ग्रेजुएशन स्तर का है। तो हम आपको केवल बारहवीं स्तर वाला यहाँ पर बताने जा रहे हैं। सबसे पहले यहाँ पर देख सकते हैं एक नंबर में जूनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट, ठीक है, ये लेवल दो का दोस्तों यहाँ पर पोस्ट है। और यहाँ पर आपका यहाँ पर लिखा है कॉमन फॉर लेवल टू पोस्ट, इस पे आपका टाइपिंग और स्किल टेस्ट ज़रूरी है। एक नंबर वाला जो पद था जूनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट, इस पे आपका ज़रूरी है टाइपिंग होगा। दूसरा नंबर में अकाउंट्स क्लर्क कम टाइपिस्ट, इसमें भी आपका टाइपिंग है, ध्यान से देख लीजिए, ठीक ना। इसके बाद यदि बात करेंगे दोस्तों नेक्स्ट नंबर में जूनियर टाइम कीपर, इसमें भी आपका टाइपिंग होगा। इसके बाद दोस्तों अगला जो पोस्ट है ट्रेन्स क्लर्क, जिसको बोलते हैं टीसी, इस पे आपका देखिए यहाँ पर खाली है, इस पे आपका टाइपिंग नहीं है, ठीक है। इसके बाद commercial clerk cum ticket clerk, इसमें भी आपका यहाँ पर टाइपिंग नहीं होगा, समझ में आ गया। ये बाकी दोस्तों यहाँ पर नीचे जो है वो ग्रेजुएशन लेवल वाला वैकेंसी है, गुड्स गार्ड, स्टेशन मास्टर, इस सब के बारे में हम आपको अलग से नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे। यहाँ पर जो भी हम आपको बताएं ना, इस सब में देखिए किसमें किसमें टाइपिंग था, किसमें किसमें टाइपिंग नहीं था, आप लोगों ने बढ़िया से देख लिया। ये जो पाँच नंबर तक था दोस्तों, ये आपका ट्वेल्थ लेवल वाला जॉब था।
तो दोस्तों जैसा कि आपने देखा, हमने आपको सारा A to Z complete information दे दिया है। इसके अलावे दोस्तों यदि आपको कुछ लगता है कि सर इस चीज़ के बारे में आप एक स्पेशल वीडियो बना करके हम लोगों को जानकारी दीजिए, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर से ज़रूर बताइएगा, उस पर हम वीडियो बना देंगे, ठीक है। तो उम्मीद करेंगे आपको बढ़िया से सब चीज़ समझा दिए हैं। आगे आने वाले दिनों में जो भी सरकारी नौकरी वैकेंसी जॉब का इन्फॉर्मेशन होगा हम अपने चैनल पर आप लोगों को बताते रहेंगे। तो चैनल को याद करके सब्सक्राइब कर लीजिएगा और हमारा टेलीग्राम चैनल भी है दोस्तों Mohan Sir के नाम से, तो उससे भी आज ही जुड़ जाइएगा। तो उम्मीद करेंगे आपको वीडियो पसंद आई होगी। यदि वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, धन्यवाद।